एक चौदह साल का बच्चा जिसे साइबर किड भी कहा जाता है और एक Pakistani information technology IT specialist और अवामी स्पीकर भी हैं ये। और इन्होंने बड़ी चीज़ें भी ईजाद की हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके बारे में तो हम बड़े लोग भी ईजाद करते हुए सोचेंगे क्योंकि हमें वो टेक्निक्स और तरीक़ेकार नहीं आते होंगे, उनके बारे में नॉलेज नहीं होगी। उम्र में तो ये बड़े छोटे हैं लेकिन माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल भी ये हैं और आ, मतलब हाँ
आठ साल की उम्र में यानी कि 2014 में कम उम्र तरीन international computer driving licence holder भी ये बन गए थे और अब तक ये एजाज़ अपने पास रखे हुए हैं। ये भी पूछेंगे कि ये क्या चीज़ है। 2014 में वज़ीर आला का कौमी इनको जो है वो आइकॉन अवार्ड भी मिला था और doctor A Q Khan gold medal भी इन्होंने लिया है। 2014 से ही आई ट्रिपल ई यानी कि जो institute of electrical and electronics engineer हैं Pakistan, उसके ब्रांड एम्बेसडर भी हैं।
बिल्कुल।
2019 में यूनिसेफ एडोलेसेंट चैंपियन प्रोजेक्ट में भी शामिल किया गया था। हुज़ैर रहमान हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम हुज़ैर।
वालेकुम अस्सलाम।
हुज़ैर कैसे कर लिया इतना सब कुछ?
हुज़ैर <laughs> कमाल है।
और उम्र देखो तुम उम्र अपनी छुपाते तो नहीं हो, सच बता रहे हो ना?
ये ऐसे ये फोर्टीन ईयर्स एज है इस वक्त मेरी।
माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा मुझे ये बताओ कि अब तक आपने किन किन प्रोजेक्ट्स पर काम किया है, क्या क्या चीज़ें ईजाद कर ली हैं, फिर वो जो एक स्पेशल गीज़र जिस पर आप आजकल काम कर रहे हैं उस पर भी बात करते हैं।
श्योर। स्टार्ट मैंने रोबोटिक्स फील्ड में अराउंड 2015 से लिया था। फर्स्ट टाइम फास्ट यूनिवर्सिटी ने जब मुझे अपनी डबल ई डिपार्टमेंट का ऑनररी मेंबर डिक्लेयर किया, वहाँ पर डिफरेंट रोबोटिक्स से रिगार्डिंग वर्कशॉप वगैरह अटेंड करता था। बहुत से रोबोटिक्स प्रोजेक्ट भी डेवलप किए वहाँ पर। जो मेरा फर्स्ट प्रोजेक्ट था वो था ड्राइवरलेस कार। क्या किसी भी लाइन को फॉलो करते हुए ड्राइवर कार चल रही है या फिर कोई आगे ऑब्स्टेकल आ गया तो वो अवॉइड करके खुद ही अपना फाइंड करेगी वे।
गुड,
सेकंड मेरा प्रोजेक्ट था होम ऑटोमेशन के आप अपने ऑफिस में बैठ के अगर चाह रहे हैं घर की लाइट्स कंट्रोल हो जाए या घर का पानी वगैरह कंट्रोल हो जाए, पानी की जो मोटर है वो कंट्रोल हो जाए, वो ईजिली आप ब्लूटूथ या फिर वाईफाई के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं।
वेरी इंपॉर्टेंट,
इसके साथ था कार ट्रैकर।
अच्छा।
अगर आपकी खुदा ना खास्ता गाड़ी चोरी हो जाती है, आप चाह रहे हैं गाड़ी उस वक्त सायरन ऑन हो जाए या फिर गाड़ी ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए, स्टार्ट ना हो, तो वो भी ईजी है, अपने फ़ोन से मैसेज करें, ईजिली सब कुछ वो उस वक्त हो जाएगा।
ज़बरदस्त। अब बताइए ज़रा
सेकेंडली मेरा
गीज़र,
वो जो गीज़र है,
प्रोजेक्ट है शेक हैंड रोबो।
ये जो खास गीज़र है
वो
शेक हैंड
इसकी क्या,
आपके साथ, हाँ
रोबोट, हाँ shake hand robot, shake hand robot भी है जी,
हाँ बताइए बताइए, इतना कुछ है समझ नहीं आ रही क्या बात करें।
हाँ हाँ ये ऐसे शेक हैंड रोबो है, वो आपके साथ शेक हैंड भी करता है <laughs> आपके साथ शेक हैंड भी करता है और अपना इंट्रोडक्शन भी खुद देता है। जो मेरा सेकंड लास्ट
माशाल्लाह।
अच्छा।
प्रोजेक्ट था वो था शेक हैंड रोब, वो था sorry hand gesture control device.
हाँ
वो आपके हाथ के इशारों से चलती थी। आप किसी भी डिसेबल पर्सन की ट्रॉली में इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर वो मूव नहीं कर सकता, उठ नहीं सकता, तो वो अपने हाथ के इशारों से कोई भी ट्रॉली कंट्रोल कर सकता है। अगर आप चाह रहे हैं, आप पार्क में गए हैं, आपकी किड की प्रैम है, वो इजीली कंट्रोल हो जाए, तो आप वो अपने हाथ के इशारों से कंट्रोल कर सकते हैं। और जो मेरा रिसेंट प्रोजेक्ट है वो आई टी गीज़र, जैसे कि आप अभी बता रहे थे।
वाह, क्या बात है जी। ये गीज़र जो है, ये क्या ख़ास गीज़र है, इसमें क्या बात है गीज़र में?
यप, आई ओ टी गीज़र है, रिसेंटली डेवलप किया है। हम्म।
मैंने जस्ट ये समझ लिया कि मैंने गीज़र को मॉडिफाई किया हुआ है। तो मैंने एक प्रोमो देखा था S N G P L का कि सर्दी आ रही है, हमें बचत करनी। मैंने सोचा क्यों ना कोई ऐसा प्रोजेक्ट होना चाहिए जो गैस की कंजम्पशन को कंट्रोल करे। आप जैसे देख लें कि आपके रेगुलर जो गीज़र्स होते हैं उनका पायलट ट्वेंटी फोर आवर्स चल रहा होता है, गैस कंज्यूम हो रही होती है। लेकिन जो अब मैंने डेवलप किया है इसमें कुछ ऐसे फीचर्स हैं कि इसमें पायलट नहीं है, आप अपने फ़ोन से कंट्रोल करें, आपके फ़ोन पे वाईफाई के थ्रू ये कनेक्टेड है, अपने फ़ोन से कंट्रोल करें, ऑन ऑफ सब कुछ। इसमें अगर आप चाह रहे हैं आप एक स्पेसिफिक टेम्परेचर सेट कर दें पानी का कि 40 डिग्री के बाद पानी का जो लेवल है उससे ज़्यादा गर्म ना हो, गीज़र ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए, ये भी इसमें है।
हम्म।
इसके साथ साथ बाकी आप चाह रहे हैं टाइमर सेट करना, सुबह चार बजे अगर आप चाह रहे हैं सेट हो जाए टाइमर तो चार बजे सेट करें, बाकी ऑटोमेटिकली ये ऑफ हो जाएगा टाइम के साथ साथ।
अच्छा, यानी कि फुल एनर्जी एफिशिएंट आपने ये गीज़र बनाया है।
बाकी चीज़ें भी इसके अंदर हैं, सेफ्टी फीचर्स, सेफ्टी मेजर्स सब कुछ रख के।
तो ये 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 सारी चीज़ जो है, ये फीचर जो है, ये हम कैसे लगा सकते हैं गीज़र में?
यप
कोई भी लगा सकता है या ये कि आपने कोई डिवाइस बनाई है जो सिर्फ और सिर्फ आपके ही गीज़र में अभी आपने इसको इम्प्लीमेंट किया है?
अभी तो मैंने सिर्फ अपने गीज़र में इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट किया है, बाकी इसको कमर्शलाइज़ करने में आखिर कुछ लास्ट फेज़ में कह लें आ गया है, तो इंशाल्लाह जल्दी कमर्शलाइज़ भी कर देंगे और फिर इजी है, हर कोई अपने घर में इजीली फ़िट कर सकता है।
सही है, कर सकता है। अच्छा ये बताएं उज़ैर, जाते जाते फाइनली कि आपने काम तो बहुत बड़े बड़े कर लिए हैं बड़ी छोटी उम्र से, लेकिन जब एक्चुअली आपकी उम्र बड़ी हो जाएगी तो आप बड़े होके बनना क्या चाहते हैं?
अब मेरा जो मोटिव है जिसमें अभी मैं काम कर रहा हूँ, मेरा पैशन है वो रोबोटिक्स है, जैसे कि आप जानते हैं। तो इंशाल्लाह आगे भी रोबोटिक्स फील्ड में बाहर से अबॉर्ड से लर्निंग्स लेनी है, फिर आके Pakistan का नाम रोशन करना है।
ज़बरदस्त। अच्छा ये भी बता दो कि जो बाकी बच्चे प्रोग्राम देख रहे हैं उनको और उनके वालिदैन को क्या कहोगे, बच्चों का क्या शेड्यूल बनाएं, क्या पढ़ाएं उनको, क्योंकि ये स्कूल में तो ये चीज़ें नहीं सिखाई जाती।
इंशाल्लाह, क्या बात है,
पेरेंट्स के लिए यही है कि बच्चों को फोर्स ना करें, जो उनका अपना इंटरेस्ट है कि अब मेरे पापा थे उन्होंने मुझे सपोर्ट किया, पापा ने मुझे सपोर्ट किया, मुझे डांटा नहीं, फोर्स जिसकी वजह से मैंने स्टार्ट लिया था असल में, तो पापा ने मुझे डांटा नहीं, मुझे सपोर्ट किया। बाकी पेरेंट्स होते हैं, अगर पापा बाकी पेरेंट्स की तरह होते कहते हैं कि यार तूने डॉक्टर बनना है, तूने कंप्यूटर की फील्ड में नहीं जाना, तो हो सकता है आज मैं इस मुकाम पर ना होता। मेरे टीचर्स, मेरे पेरेंट्स और मेरे ग्रैंड पेरेंट्स की दुआएं कि आज मैं इस मुकाम पर हूँ। और इसके साथ साथ बाकी पेरेंट्स को चाहिए जो बच्चे का पैशन है, जो उसका इंटरेस्ट है, उसमें उसको सपोर्ट करें फुली। और आखिर जो उसका पॉजिटिव इमेज है बच्चे को चाहिए कि अगर कंप्यूटर है उसकी भी बहुत से साइड्स होती हैं, एडवांटेजेस भी होते हैं, डिसएडवांटेजेस भी होते हैं।
बिल्कुल ठीक, सही है।
तो अब बच्चे का अपना देखा जाए कि बच्चा किस साइड पे जा रहा है तो उससे सपोर्ट
हाँ, और
और उसके लिए काम
किया जाए।
अपनी मर्जी उस पर ना इम्पोज करें,
बाकी अब बच्चे का अपना पैशन है
हाँ
अपनी मर्जी ना इम्पोज करें।
वो किस फील्ड में जो करता है।
बहुत शुक्रिया अदा करेंगे मोहम्मद हुज़ैर, आपने वक्त निकाला और अल्लाह करे कि आप अपने प्लान्स में कामयाब हों और Pakistan
यप ऐसे ही है।
इंशाल्लाह, बिल्कुल।
का नाम रोशन करें।